Hello everyone, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगे आप अपने बालों को लंबा कैसे कर सकते हैं तो अपने बालों को लंबा करने के लिए ये वीडियो एंड तक देखना ना बोले आगे बढ़ने से पहले प्लीज मेरे चानल को सस्क्राइब कर ले और कोई भी इंपोर्टेंट वीडियो आप से मिस नहों जाए इसके लिए बेर आइकन प्रेस करना ना भूले तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने बालों को लंबा करने के लिए आपको अपने बालों को प्रॉपर केर करना होगा प्रॉपर केर करने के लिए आपको प्रॉपर ओइलिंग करनी होगी करने से आपके बाल बहुत जादा स्मूथ होते हैं बहुत जादा स्ट्रॉघ होते हैं तो आपके जाए logे तक अर मजबूत रहें इसके लिए आपको ऐलिंग करना बहुत ज़रूर जरूर है अकसर अपने बालों को थोड़ा थोड़ा कट करने ते रहना चाहिए जिसके वज़े से आपके बाल तेजी से बढ़ेंगे त्रिमिंग युजुली लोग बहुत बहुत टाइम पर करवाते हैं लेकिन मेरे हिसाब से आपको 15 से 20 दिन के अंदर अपने बालों को इतना ही कट करें लेकिन अपने बालों को कट जरूर करें क्योंकि मैं रेगलर ट्रिमिंग घर पे खुद भी कर लेती हूं अपने बालों को ऐसे लेती हूं और उसको जितनी भी जरूरत है उसको ट्रिम खुद से कर लेती हूं तो आपको भी ट्रिमिंग करना बहुत जरूरी है आगे बढ़ते आपको कौन सा pack you use करना चाहिए अपने बालों को बढ़ा करने के लिए आपको home remedy use करनी चाहिए मैं भी अपने बालों में home remedy ट्राइ करते हूं जिसके वज़े से मेरे बाल लंबे होते और soft होते हैं और strong होते थिक होते हैं और बहुत अच्छे घहने रहते आपको होम रेमेडी का एक पैक बनाना है जिस पैक के लिए आपको लेना है आवला आवला आपको किसी भी जेंडर स्टोर पर मिल जाएगा ड्राइ आवला आपको लेना है यह आप यहां देख सकते हैं कैसा आवला आपको लेना है यह आवला आपको 10-15 चमश लेना है उसके आपको लेना है रीठा ये रीठा आपको पान से छे रीठा उस आवला में मिक्स करना है और आपको लेना है शिका काई शिका काई आपको लेना है पान से छे जितना रीठा आप लेंगे उतना ही शिका काई रात को इन तीनों चीजों को एक आईरन के बॉल में या किसी भी ची अप्लाई करने के बाद दो से तीन घंटेस को आपको छोड़ना है दूसरा पैक जो मैं आपको बताने वाली हूँ उसके लिए आपको लेना है फैन्यू ग्रीक आपको रात को भीगो के छोड़ना है दस ते पंदर चमच आप अपने लेंद्स की हिसाब से ले सकते हैं मैं थो एक विटामीनी का कैपसुल भी इसमें आड करें ताकि जो थोड़ा बहुत हैरफॉल होगा वो उससे खतम हो जाएगा यह आपको अच्छे से मिक्सी ग्राइंडर में पीस देना है पीसने के बाद सेम आवला रीथा शिका काई के पैक की तरह इसको दो खंटे के लिए आप आपको हफते में दो बार यूज करना है एक दिन आवला रीथा शिका काई और दूसरे दिन आपको फेन्यूगरी का पक्त यूज करना है यह दोनों चीजों का आप और इसका रिजल्ट आप वाश करने के बाद एक महिने में आपको इसका रिजल्ट बहुत अच्छा उसके बेल आइकन प्रेस करना ना भूले